नमस्कार किसान भाई मैं कित्यातव आपके इस यूटूब चैनल इंदुस्तान डेरी फारम में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो पशू के अंदर एक फूल पाच्छा वैस बदन दिखाने की बहुत जबर्दस्त जो बिमारी कहे हैं वो अपने पशू के अंदर आने लग गई है तो उस बिमारी शी आम अपने गर पर एकाशी निजाज पा सकते हैं अगर आपकी पशू के अंदर भी बिमारी हो गई है तो आप क्या पशू तो तक लिए पाएगा है पाएगा साथ जो उसका माली का वो भी बहुत ज़्यादा प्रेशान हो जगता है तो आज आपको वहीं दो चार बाते उसके बारे हम बताएंगे कि किन कारणों से होतती है पर ऊसका क्या एलाज का सकते हम अगर आप चैनल पर पहले पार आ이죠 और वीडियो को लागoquें जरूर कीजिए और किसान और किसान बाएगे पास शेयर केजिए ताकि इसको वीश भीमारी के वारा में बताफ चल सकते हैं शबसे पहली मैं इसका और न बतादी हमकी किया सब्सक्राइबें आपको क्या लेना है समसे पहले एलो वीरा जिसको अम आयान विदेशी वासे में गोवार पठ्ठा भी करते हैं वे दर्द कुमारी का जात्ते है इसको सुध वादसा में वो आपको लेन है 240 गिराम या 200 गिराम ले लिजियो उसके बाद आपको क्या करना है दही लेना है दही आपको 400 गिराम लेना है और आपको 400 मिली लिट्र पानी लेना है तिनों को मिला कर अपने पशो को दिन में एक बार खिला दीजिए जद्धा तर तो आपके पहले बार में आपको 100% रिजल्ट मिल जाएगा अगर किसी कारणवास आपको नहीं कुछ परेशानी हो रही है आपको डॉक्तर के पास जरू संपरक कीजिए क्योंकि आर्चीर किसी परसूशरीर अलग-अलग हो जाता है और वो आर्चीर उसको परसूट नहीं कर बती कभी आप इस फॉर्मूले की वज़े से अपने जो लगख रुपय का धन्यों कोडियों के बाउ जे सकते हैं तो जिन्यवाद जिन्यवाद जिन्यवाद